नमस्कार मैं प्रेंग का स्थाना आप देख रहे हैं वीके नियोज उत्तर प्रदेश के सोन भद्र जिले में लगभग सारे तीन हजार टन सोना मिला है जिसकी कीमत लगभग सारे बारा लाग करोड रुपे बताई जा रही है सोना मिलने से योगी सरकार माला माल हो गई है पतादे कि सोने का ये भंडार भारत के पास मौजू सोने के भंडार का करीब पाच गुना है इससे साबित हो जाता है कि आखिर भारत को क्यों सोने की चिडिया कहा जाता था सोन भद्र में इतना सोना देखकर पूरे विश्य की निगाहें सोन भद्र पर आकर टिक गई है इसी वज़ा से अब सोन भद्र सोशल मीडिया पर भी ट्रेंड कर रहा है लेकिन जहां एक तरफ इतना सोना पाकर बुवेज्यानिक अचम्वित है तो वहीं दूसरी तरफ सोने के साथ कुछ ऐसा मिला है जिसे जानकर आप हैरान रह जाएंगे आपने अक्सर फिल्मों में देखा होगा कि जब भी सोने की खान मिलती है तो उसके रक्षक भी उसके साथ मिलते हैं और ये रक्षक कोई और नहीं बलकि ऐसे जीव होते हैं जिनके काटने के बाद डॉक्टर तो क्या भगवान भी नहीं बचा सकता इसी खड़ी में सोन भद्र में सोने की खदान के पास दुनिया के सबसे जहरीले सापों का भंडार मिला है बुवेग्यानिकों के अनुसार सोन भद्र में ऐसे साप मिले हैं जो की सबसे जहरीले सापों की प्रजातियों में शामिल हैं बता दे कि यहाँ पर विशु के सबसे जहरीले सापों की प्रजातियों में से तीन प्रजातियां रसेल वाइपर, कोब्रा और करेत का डेरा है ये तीनों प्रजातियां इतनी जहरेली हैं कि किसी को काट ले तो उसका बचना नामुम्किन है बतादे कि ये विश्व के सबसे जहरेले सापों में शामिल रसेल वाइपर की प्रजाती होती है जो कि उत्तर प्रदेश के एक मात्र सोन भद्र जिले में ही पाई जाती है अब आपको समझ आ गया होगा कि आखिर ये प्रजाती सोन भद्र में ही क्यों पाई गई है क्योंकि सोन भद्र में सोने का भंडार है और इस भंडार के रक्षक सापों की सबसे जहरीली प्रजाती रसेल वाइपर कर रहे थे बतादे कि अगर रसेल वाइपर काट ले तो इसका जहर हीमो टॉक्सिन खून को जमा देता है अगर ये गुसे से काट ले तो अपना पूरा जहर शरीर में डाल देता है जिससे इंसान की घंटे भर से भी कम समय में मौत हो जाती है कोब्रा और करैट सापों की प्रजाती की बात करे तो इन में नियूरो टॉक्सिन जहर होता है जो नर्व सिस्टम को शूनी कर देता है और मनुशी की मौत हो जाती है अगर कोब्रा साप काट ले तो सूजन होती है लेकिन करैट का काटना तो पता भी नहीं चलता डारेक्ट इंसान की मौत होती है बताते कि विश्व के सबसे जहरीले सापों की कई प्रजातियां ऑस्टेलिया के जंगलों में भी पाई गई थी वन्यजीव प्रतिपालक संजीव कुमार के मुताबिक दुरलब प्रजाती के सापों के अस्टित्त को देखते हुए औस्टेलिया में कोईले की खदान खनन प्रकडिया पर रोक लगा दी गई थी इसका मतलब है कि सोनबद्र के इन सापों की प्रजातियों पर खत्रे के बादल मंडरा रही है बतादे कि वन्यजीव विहार छेत्र में खनन की अनुमती देने का निर्ने केंद्री वन एवं पर्यावरण मंत्राले लेता है लगतब साड़े तीन हजार टन सोना मिलने के बाद भी सोनबद्र के चौपन ब्लॉक के सोन पहाडी और हर्दी में सोने के भंडार की एई टेंडरिंग को लेकर रिपोर्ट केंद्र को भेजी जाएगी और केंद्री वन एवं पर्यावरण मंत्राले इस पर निर्ने लेगा तेश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए और जानकारी के लिए देखते रहें बीके न्यूस लाइक शेर सब्सक्राइब जरूर करें